Hello M A M S C second semester students. अभी हम लोग इसके पिछले क्लास में मैंने एक चार्ट आपको समझाया कि डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड के अंतर्गत हम लोग क्या-क्या पढ़ते हैं। चूँकि ये चैप्टर बहुत बड़े हैं और जो यूट्यूब के थ्रू आपको वीडियो अपलोड करके दे रही हूँ उसमें अगर वीडियो बड़ा हो जाए तो वो अपलोडिंग बीच में ही रुक जाती है, इसलिए मैंने इसे सेकंड दो पार्ट्स में कर दिया है। जो सेकंड पार्ट में आज बताने जा रही हूँ वो है एंथ्रोपोमेट्रिक असेसमेंट। Anthropometric असेसमेंट जो होता है बेटा, ये परमानेंट जो चेंजेस बॉडी में हो रहे हैं उनको एसेस करने के लिए होता है और ये किसी भी इंडिविजुअल का किया जा सकता है और ग्रुप का किया जा सकता है और एक कम्युनिटी का किया जा सकता है। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये जानना है कि anthropometric measurement of human body reflect changes in morphological variation due to inappropriate food intake और मालन्यूट्रिशन। जो इनअप्रोप्रिएट फूड इनटेक हो रहा है यानी बैलेंस नहीं है या मालनरिश्ड है, उनकी बॉडी में बहुत सारे जो चेंजेस होते हैं वो इस मेथड के द्वारा आसानी से देखे जा सकते हैं। A variety of anthropometric measurement can be made either covering the whole body और पार्ट ऑफ द बॉडी। जो Anthropometric Measurement है उसमें मैं एक एक पार्ट करके भी हम लोग एसेस कर सकते हैं या पूरी ओवरऑल होल बॉडी को भी एसेस कर सकते हैं। Anthropometric measurement can be taken for cross sectional and in longitudinal studies. देखो स्टडीज़ दो तरह की होती हैं, एक क्रॉस सेक्शनल होती हैं, एक लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। क्रॉस सेक्शनल का मतलब होता है कि जैसे हम दो कास्ट के लोगों को ले लें, दो लोग, दो कास्ट के लोगों का या दो गांव के लोगों का हम लोग दो गांव ले लेते हैं और एक गांव इधर लिया और दूसरा गांव दूसरी तरफ लिया, हम्म, तो उससे एक पूरब में लिया, एक पश्चिम में लिया और उन दोनों को आपस में कंपेयर कर दिया, ये कहलाता है क्रॉस सेक्शनल स्टडी। और जब हम स्टडी एक लंबे समय तक करते हैं, जैसे तीन साल तक हम केवल असेसमेंट टेक्निक का ही इस्तेमाल करते रहें, तो ये लॉन्गिट्यूडनल स्टडी कहलाती है। तो ये दोनों ही तरह की स्टडीज़ को करने के लिए Anthropometric Measurement जो मेथड है वो बहुत अच्छे मेथड माने जाते हैं। Anthropometric measurement, there is no permanent standard as there is no um, uniformity of growth in sequence generation.
होता क्या है, Anthropometric Measurement में कोई एक परमानेंट स्टैंडर्ड नहीं होता। वैसे तो बहुत सारे स्केल हैं, गोमेज का स्केल है, कई स्केल हैं जिन्होंने स्टैंडर्ड्स दिए हैं। फॉर एग्जांपल आईसीएमआर का भी है, Indian Council of Medical Research का है कि व्यक्ति की एज ये है, व्यक्ति की स्टैंडर्ड हाइट ये होनी चाहिए। जैसा कि मैंने बीए थर्ड ईयर के क्लासेस में भी आपको उससे कंपेयर करना सिखाया था और हाइट वेट से न्यूट्रिएंट्स को कैलकुलेट करना सिखाया था। उसी तरीके से कुछ स्टैंडर्ड तो बने हुए हैं कि हमें पता लग जाए कि व्यक्ति की नॉर्मल एज इतनी है, उसकी हाइट नॉर्मल इतनी होगी। अगर हाइट बढ़ रही है, कम हो रही है, तो ये समझ में आ जाता है कि उसका एडिक्वेट न्यूट्रिशन उसके बॉडी में जा रहा है या इनएडिक्वेट जा रहा है या वो मालनरिश्ड है। इसी तरह वेट में है कि एज के अकॉर्डिंग वेट क्या होना चाहिए, स्टैंडर्ड वेट। अगर स्टैंडर्ड वेट में वेरिएशन है, अगर 10 किलो स्टैंडर्ड वेट से वेट कम है तो वो अंडर नरिश्ड व्यक्ति कहलाता है, और यदि 10 किलो ऊपर है तो वो ओवरवेट व्यक्ति कहलाता है। लेकिन अगर 20 किलो वज़न नॉर्मल से ज़्यादा है तो वो ओबीज़ कहलाता है। तो आपको बच्चों समझ में आ गया होगा कि स्टैंडर्ड जो है वो बने हैं, लेकिन जब हम इस, एक ग्रुप पे करते हैं, एक कम्युनिटी पे करते हैं, तो वो अपने आप स्टैंडर्डाइज हो जाती है और उस स्टैंडर्ड को हम फिर मानते हैं। जैसे आईसीएमआर और आईसीएमआर ने ही ख़ास तौर से कुछ स्टैंडर्ड्स डिसाइड किए हैं और उन स्टैंडर्ड्स के ऊपर हम काम करते हैं और उनका डिसीज़न लेते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो इसमें मेथड्स आते हैं वो पहला आता है बॉडी का वेट। बॉडी का वेट, बॉडी का वेट देखो, हाइट तो एक प्रॉपर समय तक व्यक्ति की बढ़ती है, लेकिन प्रॉपर समय का मतलब मैंने अभी पिछले क्लास में ही बताया था कि जब हमारी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रहा होता है, ख़ास तौर से स्पेशली जब हम एडोलसेंट फेज़ में होते हैं, तो उस समय हमारी हाइट बढ़ती है। और हाइट पंद्रह साल तक लड़कियों में और अट्ठारह उन्नीस साल तक लड़कों में जितनी भी हाइट गेन करनी होती है वो कर लेते हैं और फिर हमारी हाइट स्टेबल हो जाती है, हाइट बढ़ती और घटती नहीं है। लेकिन जब ओल्ड एज आती है, जैसे जैसे हमारी एज ढल रही होती है, तो हमारी बोन्स का डीमिनरलाइजेशन होता है, यानी बोन्स में केमिकल जो हमारे मिनरल्स होते हैं, ख़ास तौर से कैल्शियम, फास्फोरस, ये जो मिनरल्स हैं, ये मिनरल्स कम होने लगते हैं और जिसकी वजह से बोन्स का साइज़ छोटा होने लगता है, व्यक्ति झुकने लगता है और व्यक्ति की हाइट कम हो जाती है।
और जो स्पाइनल कॉर्ड है हमारी वो भी सप्रेस होने लगती है, दबने लग जाती है। तो इस तरह से तो हमारी हाइट प्रभावित होती है, लेकिन हाइट को बड़ा स्टैंडर्ड माना जाता है। हाइट लेने के लिए हम स्पेशली क्या काम कर सकते हैं, इसको हम एक दीवार के सहारे किसी व्यक्ति को खड़ा करें। हाइट लेते समय कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान देना है। पैर में चप्पल ना पहनी हो और ख़ास तौर से हील की चप्पल ना पहनी हो। नॉर्मली हम बॉडी को बहुत ज़्यादा स्ट्रेच स्ट्रेच ना करें, खिंचाव ना दें, हैं, तन के ना खड़े हों, नॉर्मल खड़े हों और दीवार के सहारे हम खड़े हो जाएं और उस दीवार को, ये मैं ऑफलाइन में आपको प्रैक्टिकली करके भी दिखा दूंगी, अभी बता दे रही हूँ। तो जितनी गर्दन सीधी रखें, आइज़ का लेवल बिल्कुल आई लेवल हो, मतलब आप सामने की तरफ एकदम देखें और कोई व्यक्ति आपके सिर से, आपके बालों से लगते हुए दीवार पर किसी दफ्ती का सहारा लेकर निशान लगा दें और फिर इंची टेप के सहारे, इंची टेप भी स्टील इंची टेप का इस्तेमाल करना चाहिए। जो टेलर इंची टेप होता है यानी कपड़े का जो होता है उसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो ऊपर से लेकर नीचे तक हम पूरी तरह से मेज़र कर लें तो हमें हाइट मिल जाएगी इंचेस में और सेंटीमीटर में। सेंटीमीटर में लेगी तो हम उसे इंच में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस तरीके से किसी भी व्यक्ति की हाइट ली जा सकती है। और हाइट लेने के लिए मशीनें भी होती हैं, जैसे मैं आपको एक चित्र के माध्यम से दिखाती हूँ कि हाइट लेने की कौन सी मशीन होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल देखिए, हाइट लेने के लिए इसमें तो नहीं दी है, पर हाँ ये ये एक हाइट की मशीन है जिस पे लेडी ने बच्चे को खड़ा कर दिया है। ये स्टैंड है, ये अपनी लैब में भी है, न्यूट्रिशन लैब में, और उस पे एक स्केल लगा हुआ है और एक स्क्रू से यहाँ पे बार होती है जो कि सिर के ऊपर टाइट कर दी जाती है। और यहाँ स्केल है चूँकि, तो जब हम बार को टाइट कर देते हैं, व्यक्ति को हटा देते हैं सब्जेक्ट को, और फिर उसकी पूरी हाइट हम ले लेते हैं। लेकिन ये बहुत हैवी होती है, इसे फील्ड में ले जाना आसान नहीं होता। तो ये प्रैक्टिकली अगर हमें करना है, लैब में हम कर सकते हैं, लेकिन फील्ड में ला लेके जाना इम्पॉसिबल होता है। तो हाइट मशीन समझ में आ गई है। और हाइट जब हम मेज़र कर लेते हैं तो हाइट से हम बोन्स की हाइट को और सब चीज़ों को हम मेज़र कर सकते हैं। तो हाइट समझ में आ गया होगा बेटा। और वेट वेट लेने के लिए हमें क्या करना होता है? वेट लेने के लिए तीन तरह की मशीनें होती हैं वेट लेने में। एक कहलाता है बीम बैलेंस। हाइट लेने में एक चीज़ और बता दूं, हाइट में बच्चों की हाइट, जो बच्चे एकदम न्यूली बॉर्न बच्चे होते हैं, पैदा होते ही बच्चे की हाइट भी ली जाती है। फिफ्टी सेंटीमीटर का बच्चा होता है नॉर्मली, अगर उसका वज़न थ्री पॉइंट फाइव के जी है, थ्री पॉइंट टू के जी से थ्री पॉइंट फाइव के जी है, तो उसकी हाइट फिफ्टी सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो इसमें देखिए एक लकड़ी का एक आ, कहना चाहिए एक बोर्ड होता है, बोर्ड के दोनों तरफ, सिर की तरफ भी और पैर की तरफ भी। पहले सिर की तरफ वाला बोर्ड जो है फिक्स होता है। बच्चे का सिर ऐसे पकड़ लिया, दो आदमी की आवश्यकता होती है क्योंकि बच्चा चंचल होता है और सीधा लेट नहीं सकता, तो बच्चे को सिर पकड़ा जाता है। दूसरी तरफ उसको स्ट्रेट करके उसके पैरों के तरफ से एक बोर्ड को आगे की ओर खिसकाया जाता है। यहाँ पे मीटर लगा होता है जिससे उसकी हाइट चेक कर ली जाती है। इसको हम इन्फेंटोमीटर कहते हैं। स्टूडेंट्स, आपको ये डायग्राम बनाने होंगे, आप इसके माध्यम से भी ऑनलाइन बना सकते हैं और या फिर जब मैं खुलेगा कॉलेज ऑफलाइन में तो आपको किताब दूंगी, बुक देने के बाद आप इसको डायग्राम्स को बना लीजिएगा। तो हाइट समझ में आ गई। एक जो बड़े लोगों की हाइट लेते हैं वो उस तरह लेते हैं और जो न्यूली बॉर्न बेबी होते हैं उनकी हाइट इस तरह ली जाती है। समझ में आ गया। अब हम लोग वेट की बात कर रहे हैं तो वेट जो स्टैंडर्ड वेट होता है, वेट तो बेटा घटता बढ़ता रहता है, लेकिन जो बच्चे पैदा होते हैं न्यूली बॉर्न बेबी, तो उन बच्चों के लिए डिफरेंट टाइप्स के स्केल हैं जो कि हर एज ग्रुप के लिए अलग-अलग यूज़ किए जाते हैं। अब ये जो बीम बैलेंस स्केल कहलाता है, ये आपकी लैब में भी है, आप आराम से देख सकते हैं और देख करके डायग्राम बनाइएगा। एक बकेट होती है, उस बास्केट के अंदर उस बकेट में बच्चे को लेटा दिया जाता है और यहाँ पर बैलेंस बना होता है, वो बैलेंस में उसका वेट आ जाता है। जैसे नॉर्मली जो हमारे इंडियन बच्चे होते हैं वो ढाई से तीन किलो वज़न के पैदा होते हैं और तीन से साढ़े तीन किलो भी हो सकता है, लेकिन ढाई से तीन किलो तो उनके पैदा होते ही तुरंत उनका वज़न लिया जाता है कि इनका वेट कितना रहा, क्योंकि जो पैदा होने के समय जितना वज़न होता है, जब बच्चा छः महीने का होता है तो वज़न दुगना हो जाता है और जब बच्चा एक साल का होता है तो वो वज़न तीन गुना हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि कोई बच्चा तीन किलो का पैदा हुआ है तो उसका छः महीने में दो दुगना का मतलब छः किलो का वज़न हो जाना चाहिए और जब वो बारह महीने का हो, एक साल का, तो उसका वज़न तीन गुना यानी नौ किलो होना चाहिए।
यही स्टैंडर्ड होता है और इसके लिए बीम बैलेंस, डिफरेंट टाइप के जो बीम बैलेंस हैं वो इस्तेमाल में लाए जाते हैं। और जो हम लोग लैब में यूज़ करते हैं वो वज़न कह, वो वज़न लेने की जो मशीन होती है, जो आमतौर से जिस पे हम लोग खड़े होते हैं, वो स्प्रिंग बैलेंस मशीन कहलाती है। उसमें स्प्रिंग लगा होता है। जब हम खड़े होते हैं तो जो ऊपर निडल लगी हुई है, स्केल लगा है, वो निडल घूम जाती है। हम्म, और लेकिन उस पर खड़े होने से पहले या इस मशीन को भी, बीम बैलेंस को, ये जो स्केल है इसे भी इस्तेमाल करने से पहले तुरंत मीटर को पहले सेट कर लेना चाहिए, ज़ीरो पर ले आना चाहिए ताकि एरर बिल्कुल ना होने पाए। और जो बीम बैलेंस है उस पर भी एक सामने की ओर एक छोटा सा रिंग लगा होता है, उसको हम घुमा करके इस तरीके से घुमाते हैं और ज़ीरो पर सेट कर लेते हैं। फिर जब हम खड़े होते हैं तो हमारा एक्चुअल वेट आ जाता है। तो ये बीम ये जो है वो स्प्रिंग बैलेंस कहलाती है। आजकल इलेक्ट्रॉनिक भी आ रही हैं मार्केट में, पहले डिजिटल आती थी, अब इलेक्ट्रॉनिक आ रही हैं। आप जब खड़े होंगे तो उसमें पॉइंट पॉइंट में भी किलोग्राम में आपका वज़न आ जाएगा। तो इन्हें तो फील्ड में ले जाना भी इजी होता है, लेकिन एरर को एरर ना आने पाए इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। तो बेटा Anthropometric Measurement में अभी मैंने दो मेज़रमेंट आपको बताए, बॉडी की हाइट लेना और बॉडी का वेट लेना। ये दोनों किसी भी व्यक्ति के एज के अकॉर्डिंग होते हैं। एज के अकॉर्डिंग हाइट कितनी है और एज के अकॉर्डिंग वेट कितना है। यदि व्यक्ति का नॉर्मल से वेट, मैंने अभी बताया कि अगर 10 किलोग्राम नॉर्मल से वेट कम है, यानी इनएडिक्वेट न्यूट्रिशन उसकी बॉडी में जा रहा है, वो मालनरिश्ड है। अगर 10 के अलावा 20 किलो वज़न, जैसे 50 उसका होना चाहिए लेकिन 30 किलोग्राम का है, इसका मतलब वो टोटली मालनरिश्ड है। हम्म, अब अगर दूसरे साइड तुम देखो कि नॉर्मल वज़न 50 किलो होना चाहिए, लेकिन 50 में अगर 10 जुड़ गया, हैं, 10 केजी ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि वो व्यक्ति ओवर नरिश्ड है। यदि वज़न 20 केजी ज़्यादा है, इसका मतलब है कि वो व्यक्ति ओवरवेट है, ओबीज़ है। तो ओबीज़ होने के बाद तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा हाइट और वेट के बारे में। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ इसमें जो और मेथड्स होते हैं एंथ्रोपोमेट्रिक में, वो होते हैं mid arm circumferences. Mid arm circumferences का मतलब, सरकमफ्रेंसेस का मतलब होता है घेरा।
जब हम मिड आर्म का मतलब होता है जो ऊपरी भुजा होती है, शोल्डर से लेकर कोहनी के बीचों बीच का जो स्थान होता है, जब हम उसे मेज़र करते हैं, मिड पॉइंट होता है, मिड आर्म सर्कमफ्रेंस वही कहलाता है। इंची टेप को हमने एक साइड से रखा, घुमा करके दूसरे साइड से ले आए, तो जो स्टील टेप होता है वो मुड़ता नहीं है, लेकिन जो टेलर टेप होता है, कपड़े का होता है, वो सॉफ्ट होता है, वो मुड़ जाता है, इसलिए उसमें एरर आ जाती है। इसके द्वारा व्यक्ति के बॉडी में कितना टिश्यू फैट है, ये चीज़ पता लगाई जाती है। हैं, इसका भी एक डायग्राम है, इसको मिड आर्म सर्कमफ्रेंस कहते हैं। देखिए ये डायग्राम है, ये देख रहा है आपको, ये शोल्डर है और ये शोल्डर से ये कोहनी है, हैं, ये कोहनी है, यहाँ से यहाँ तक, इसके जो बीच का पॉइंट होता है, यहाँ जहाँ कट लगा है, इसको हम कहते हैं, जब हम टेप से मेज़र करते हैं तो ये कहलाता है मिड आर्म सर्कमफ्रेंस। अब इससे फैट का पता लग जाता है। तो determining mid point for mid upper arm circumference, circumference समझ में आ गया, उसको घेरे को कहते हैं। The first step in measuring triceps skin fold, इसको हम ट्राइसेप्स स्किन फोल्ड एक मशीन आती है उसके द्वारा भी uh, उसमें इस तरीके से मशीन में दबा दिया जाता है, उस पर वो लगा होता है स्केल, ये लैब में है, हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उसका पॉइंट टूट गया है, जिसके कारण अगर हम लोग करते हैं तो स्किन में चुभ जाता है। Arm circumference is to find the mid point, X है, ये मिड पॉइंट है, between the between the acromial, और ये प्रोसेस जानने की आपको ज़रूरत नहीं है, ये पासमोर और ईस्टवुड ने, डेविडसन एंड पासमोर ने अपनी बुक में ये डायग्राम दिया है, इसको आप बना लीजिएगा और सोर्स या रेफरेंस लिख दीजिएगा। ये fat fold at triceps, triceps के द्वारा फैट कितना है इस चीज़ का पता लगाया जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं वो है हेड एंड चेस्ट सर्कमफ्रेंस। ये बेटा हेड एंड चेस्ट सर्कमफ्रेंस ये खास तौर से अंडर फाइव बच्चों में, मतलब जन्म से लेकर पाँच साल तक के बच्चों में किया जाता है, बड़ों में इसकी आवश्यकता नहीं होती। जो हेड होता है छोटे बच्चों में हेड का साइज़ बड़ा होता है और चेस्ट का साइज़ छोटा होता है, इसलिए जब हम सिर के घेरे को लेते हैं तो हम उसे हेड सर्कमफ्रेंस कहते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, the author measuring the head circumference.
हम्म, कैसे कर रहे हैं? यहाँ पे टेप रखा गया है, इस मिड पॉइंट पे टेप, टेप को घुमा दिया गया और मेज़र कर लिया गया। ये छोटे बच्चों में किया जाता है, समझ में आया? ये हेड सर्कमफ्रेंस कहलाता है। देखो ये मिड आर्म सर्कमफ्रेंस टेप के द्वारा कर रहे हैं। हम्म, ये, अ, जो मैंने सबकुटेनियस फैट के लिए कहा कि अपर आर्म सर्कमफ्रेंस कर सकते हैं या सब कैपुलर जो प्रोसेस है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। तो पीठ में रीढ़ की हड्डी और उसके बीच में कितना फैट है इसको इस मशीन के द्वारा मेज़र किया जा रहा है। किताब बहुत अच्छी है, इसमें सारे डायग्राम्स आपको दिए हैं, आप बुक से ज़रूर करिएगा। हम्म, और चेस्ट सर्कमफ्रेंस, चेस्ट सर्कमफ्रेंस का इसमें डायग्राम नहीं है, मैं आपको वो भी दिखा दूंगी कि जो ब्रेस्ट की दोनों निपल होती हैं, एक निपल से स्टार्ट करके पूरे टेप को घुमाना है और सामने दूसरे निपल तक लाना है, यानी, अम, जहाँ से स्टार्ट करो वहीं पे एंड करना है, टेप मुड़ना नहीं चाहिए, स्टील टेप का इस्तेमाल करना चाहिए। तो हेड एंड चेस्ट सर्कमफ्रेंस ये आसानी से माल न्यूट्रिशन या इनएडिक्वेट न्यूट्रिशन को आइडेंटिफाई करने के एंथ्रोपोमेट्रिक मेथड्स हैं। तो ये स्टूडेंट्स मैंने आपको आज Anthropometric Measurement के बारे में बताया कि एक पेशेंट का हम लोग जब Anthropometric Measurement करते हैं तो उसमें बॉडी वेट आता है, बॉडी हाइट आती है, age according to height, age according to weight आता है और मिड आर्म सर्कमफ्रेंस आता है, सबकुटेनियस फैट आता है और छोटे बच्चों में जो अंडर फाइव बच्चे हैं उनमें हेड एंड चेस्ट सर्कमफ्रेंस आता है। तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि आप सबको Anthropometric Measurement जो कि डायरेक्ट मेथड है, न्यूट्रिशनल असेसमेंट की टेक्निक डायरेक्ट मेथड में आती है, वो समझ में आ गई होगी। जिन भी स्टूडेंट्स की कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं और मुझे, अ, जब भी आप कांटेक्ट करेंगे तो मैं ये सारे पिक्चर्स यहाँ आसानी से दिख भी रहे हैं, आप, अ, देख करके वीडियो पिक्चर्स ड्रॉ भी कर सकते हैं। तो, अ, जिसकी कोई क्वेरी हो आप चैट बॉक्स में डालिए या पर्सनली कांटेक्ट कीजिए। Thank you.